हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो कि CSWIP में भी बहुत आते हैं और Interviews में तो बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। शुरू करने के पहले मैं अपने बारे में बता दूं, मेरा नाम है संदीप आनंद, मैं एक Mechanical Engineer हूं और मेरा 14 प्लस इयर्स का वर्किंग एक्सपीरियंस है। और ये मेरा Website है W W W dot welding and N D T dot com और ये मेरा YouTube channel है W W W dot YouTube dot com slash welding and N D T. तो फ्रेंड्स, अगर आप मुझे फाइनेंशियली सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को ज्वाइन करके मेरे चैनल के मेंबर बन के मुझे फाइनेंशियली सपोर्ट कर सकते हैं। ये देखिए, सब्सक्राइब के बगल में ज्वाइन का बटन होता है, इस ज्वाइन के बटन को क्लिक करके आप बहुत ही स्मॉल अमाउंट 89 रुपीज़ का अमाउंट पे करके आप मेरे चैनल से ज्वाइन कर सकते हैं और इसके आपको कुछ ये एडिशनल बेनिफिट्स जो हैं वो भी मिलेंगे। तो फ्रेंड्स आइए शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, slag inclusions may be present in all weld, metal inert gas weld, metal active gas weld और मैनुअल मेटल आर्क वेल्ड। तो जो स्लैग इंक्लूजन है कौन सी Welding में मिलेगा आपको? तो ये slag inclusion manual metal arc welding जिसे एम एम ए डब्ल्यू या एस एम ए डब्ल्यू बोलते हैं, इसमें मिलने के चांसेस है और मोस्टली जो इलेक्ट्रोड के फ्लक्स वगैरह हो, होते हैं वो फंस जाते हैं, तो ये स्लैग इंक्लूजन होता है। Question number two, the main cause of undercut is. Undercut का मेन कारण क्या है? अंडरकट का मेन कारण होता है करंट। करंट ज़्यादा होता है तो अंडरकट भी ज़्यादा होता है, तो इसका आंसर होगा एक्सेसिव एम्पियरेज। एम्पियरेज जो है करंट को ही बोलते हैं, एम्पियरेज बढ़ाते हैं तो करंट बढ़ता है। एम्पियरेज जो है करंट का एक यूनिट होता है। Now question number three, which group of welders is most likely to require continuous monitoring by welding inspector? तो किन ग्रुप के वेल्डर्स को कंटिन्यूअस मॉनिटरिंग करेंगे? तो जो भी हाई इंटीग्रेटेड जॉब होगा, क्रिटिकल जॉब, तो जैसे ओवरलैंड पाइपलाइन वेल्डर्स हैं, इनका जो है कंटिन्यूअस मॉनिटरिंग होगा, तो आंसर बी होगा। Question number four, which of the following fillet welds is the strongest assuming they are all made using same material welded using same W P S. तो अगर सारे पैरामीटर सेम हैं तो कौन सा वेल्ड सबसे ज़्यादा, इन चारों में से कौन सा वेल्ड सबसे ज़्यादा स्ट्रांग होगा? तो फ्रेंड्स वेल्ड में जितना ज़्यादा थ्रोट थिकनेस होता है वेल्ड उतना ही ज़्यादा स्ट्रांग होता है। तो इन चारों में से जिसका थ्रोट थिकनेस सबसे ज़्यादा होगा वही ज़्यादा स्ट्रांग होगा। तो आइए देखते हैं, पहला ऑप्शन ए में लिखा है एट एम एम थ्रोट। यहाँ मैं एक और चीज़ बता देता हूँ, देखिए थ्रोट क्या होता है और लेग क्या होता है। ऐसे तो मैंने CSWIP के चैप्टर टू में बहुत ही अच्छे से समझाया, फिर भी बस छोटा सा मैं बताता हूँ। ये जो लेंथ होता है इसे हम लेग लेंथ बोलते हैं और थ्रोट होता है ये रूट से लेके फेस का सेंटर, ये जो हाइट होता है ये थ्रोट होता है। तो थ्रोट जितना ज़्यादा होगा Welding उतना ही स्ट्रांग होगा। अब देखिए अगर हमारे पास लेग लेंथ है, अगर हमें लेग लेंथ मालूम है तो लेग लेंथ में पॉइंट सेवन जीरो सेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें थ्रोट मिल जाएगा। और अगर हमें थ्रोट पता है तो उसमें वन पॉइंट फोर वन फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें लेग लेंथ मिल जाएगा। तो हमें इस अभी के क्वेश्चन में लेग सॉरी थ्रोट निकालना है। तो थ्रोट निकालना अभी तो हम देखते हैं। देखिए एट एम एम थ्रोट, तो ये तो क्लियर कट लिखा हुआ है एट एम एम थ्रोट। दूसरा में लिखा हुआ seven M M leg plus two M M excess weld metal. Excess weld metal क्या होता है, देखिए अगर ये फिलेट ज्वाइंट बन रहा है तो ये तो एक तो डिजाइन थ्रोट हो जाएगा, यहाँ से जो यहाँ की दूरी होगी ये डिजाइन थ्रोट होगी, लेकिन एक्चुअल में थोड़ा सा वेल्ड मेटल ऐसे ऊपर रहेगा, तो इसे हम ये जो पोर्शन हो गया ये एक्सेस वेल्ड मेटल होता है, ये एक्सेस वेल्ड मेटल होता है। तो पहले तो सेवन एम एम लेग का थ्रोट कितना होगा कैलकुलेट करेंगे तो seven into point seven, seven into point seven करेंगे तो हमें इसका डिजाइन थ्रोट मिल जाएगा। सेवन इंटू पॉइंट सेवन करेंगे तो करीब फोर पॉइंट नाइन आएगा, और फोर पॉइंट नाइन में दो एम एम एक्सेस वेल्ड जोड़ देंगे, ये दो एम एम का एक्सेस वेल्ड है, दो एम एम, और ये हो गया फोर पॉइंट नाइन, तो फोर पॉइंट नाइन प्लस टू हो जाएगा सिक्स पॉइंट नाइन, तो हमें इसका थ्रोट मिल गया सिक्स पॉइंट नाइन। अब पहला है एट एम एम, दूसरा, दूसरा सिक्स पॉइंट नाइन। तीसरे केस में टेन एम एम लेग है, टेन एम एम लेग है तो इसका थ्रोट कितना हो जाएगा ten into point seven, seven M M हो जाएगा। तो हमें तीसरा केस में भी थ्रोट मिल गया। अब चौथे केस में क्या है, इलेवन एम एम लेग है, तो इलेवन इंटू पॉइंट सेवन करेंगे तो इसका थ्रोट आ जाएगा seven point seven, seven point seven इसका आ जाएगा। अब चारों थ्रोट देखते हैं, ये है सेवन पॉइंट सेवन, ये है सेवन, ये है सिक्स पॉइंट नाइन और ये है एट। तो सबसे ज़्यादा एट एम एम है, यानी ऑप्शन ए सही होगा। अब क्वेश्चन नंबर फाइव बहुत ही सिंपल है, typical included angle for M M A welding of a full penetration butt joint is. तो इंक्लूडेड एंगल सेवेंटी डिग्री होगा, angle of bevel thirty five degree, angle of bevel दो साइड के एंगल ऑफ बीवल मिला के एंगल, इंक्लूडेड एंगल होगा। अब six question, a fillet weld has an actual throat thickness of eight M M. देखिए एक्चुअल कहने का मतलब होगा ऐसा है फिलेट वेल्ड है तो ये तो एक डिजाइन थ्रोट ऐसे आ जाएगा, उसके ऊपर थोड़ा सा ऐसे एक्सेस वेल्ड मेटल होगा। तो जो एक्सेस वेल्ड मेटल होगा ये यहाँ तक जो कि हाइट होगी ना, ये होगा आपका एक्चुअल थ्रोट, ये एक्चुअल थ्रोट होगा, थ्रोट होगा और यहाँ से यहाँ तक डिजाइन थ्रोट होगा जो कैलकुलेशन हम करते हैं। तो ये कह रहा है कि एक्चुअल थ्रोट एट एम एम है, मतलब एक्चुअल थ्रोट जो हो गया ये एट एम एम हो गया, ये पूरी की पूरी लंबाई यहाँ से लेके यहाँ तक एट एम एम है, और जो उसका लेग लेंथ है सेवन एम एम है, लेग यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है वो सेवन एम एम है। तो जो लेग लेंथ है उसमें हम पॉइंट सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो डिजाइन थ्रोट मिल जाएगा, मतलब यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस मिल जाएगी। तो सेवन इंटू पॉइंट सेवन करेंगे तो फोर पॉइंट नाइन आएगा, फोर पॉइंट नाइन इसका डिजाइन थ्रोट हो गया। डिजाइन थ्रोट मतलब ये फोर पॉइंट नाइन ये वाली दूरी हो गई, ये यहाँ से लेके यहाँ तक, और हमें यहाँ से लेके यहाँ तक भी पता है एट एम एम, तो एट माइनस फोर पॉइंट नाइन करेंगे तो ये एक्सेस वेल्ड मेटल मिल जाएगा। ये जो एक्सेस वेल्ड मेटल है एट माइनस 4.9, तो eight minus eight minus four point nine करेंगे तो 3.1 होगा, तो आंसर हो जाएगा जो एक्सेस वेल्ड मेटल है क्वेश्चन मांग रहा था, excess weld metal 3.1 M M, C answer हो जाएगा। नाउ क्वेश्चन नंबर 7, बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है। ये सब क्वेश्चंस जो है मैंने CSWIP का जो डिटेल चैप्टर बनाया, chapter number 2, chapter number 3, chapter number 4, इन सब में जो है सब, अ, मैंने कॉन्सेप्ट समझाए हैं, तो इसमें ज़्यादा समझाने की जरूरत नहीं, जस्ट क्वेश्चन आंसर हम कर रहे हैं। तो the fusion boundary of a fillet weld, fillet weld, weld का फ्यूजन बाउंड्री क्या होता है? तो फिलेट वेल्ड का फ्यूजन बाउंड्री होता है the boundary between weld metal and H A Z, weld metal और एच ए जेड की बाउंड्री को बोलते हैं, तो आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर 8, if a welding inspector detects a defect, detects a type of imperfection not allowed by the application standard, he must always, तो अगर स्टैंडर्ड जो एप्लीकेबल स्टैंडर्ड है वो उस इम्परफेक्शन को अलाउ नहीं करता है तो इम्परफेक्शन डिफेक्ट बन जाएगा। डिफेक्ट मतलब नॉट अलाउड, डिफेक्ट अलाउ नहीं होगा, तो वो अलाउ नहीं होगा तो हम उस वेल्ड को रिजेक्ट कर देंगे और जब तक वो रिपेयर होकर एक्सेप्टेबल नहीं होगा तब तक वो रिजेक्ट रहेगा। अब क्वेश्चन नंबर 9 है I S O 17637। देखिए I S O 17637 जो है विजुअल इंस्पेक्शन का कोड है, तो इसके हिसाब से क्वेश्चन क्या बोल रहा है, allows the use of magnify flying fine glass for visual inspection but recommend the magnification is, तो उसके हिसाब से मैग्निफिकेशन 2 टाइम्स टू 5 टाइम्स के बीच में होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तो आंसर बी करेक्ट होगा। अब last question, the majority of welder qualification tests are carried out using unbacked joint. Friends कभी भी वेल्डर क्वालिफिकेशन टेस्ट करते हैं तो हम ज़्यादातर समय अनबैक्ड जॉइंट करते हैं, तो इसका क्या रीजन है? तो इसका रीजन जो है ऑप्शन डी है, it requires more skill and increases the welder qualification range also, तो ये इसका रीजन है, क्वेश्चन आंसर डी हो गया। फ्रेंड्स इसी के साथ ये वीडियो मैं खत्म करता हूँ। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। Thank you very much.